बॉइवूड एक्ट्रिस नेहा दूफिया साल 2018 में फिल्मों या टीवी शोस नहीं बलकि अपने पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्ख्यों में रही तीन महीने पहले अंगंद बेदी से शादी कर उन्हें चौकाया और हाल ही में नेहा ने आने वाले बच्चे की खुशकबरी फ फ्लॉंट करती हुई मीडिया के कैमरों में कैद होती रही हैं इसी बीच कुछ दिन पहले एक्ट्रेस मिस्स दीवा 2018 के रेड कार्पेट पर नजर आई ब्लैक अंड रेड गाउन में नेहा मीडिया के लिए पोस दे रही थी और इसी बीच कुछ ऐसा हो गया जिससे वाइर से उन्हें कले लगाया और साथ मैं पोस्ट करने के लिए बुलाया शिल्पा उनके साथ रेड कार्पेट पर आई और नेहा के वेबी बंप पर हाथ फिर आने लगी ऐसा करने पर एक्ट्रिस ने बेहुद चुकाने वाले एक्स्परिशन दिये मालूम हो कि 24 अगस्त को नेहा और अंगण ने अपने होने वाले बच्चे की जानकारी दी थी नेहा दूपिया ने अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर इसका एलान करते हुए अंगण के साथ तस्वीरें भी पोस्ट की थी इन तस्वीरों में नेहा दूपिया अंगद बेदी की बाहों में दिखी और अंगद बेदी उनके पेट की और इशारा कर रहे हैं नेहा दूपिया ने इस फोटो के साथ मैसेज लिखा है नई शुरुवात हो रही है हम तीन सतनाम वाहे गुरू लंबे वक्त से नेहा दूपिया की प्रेगनेंसी को लेकर चल रहे कयासों पर उनके इस पोस्ट ने बिराम लगा दिया है बता दे नेहा दूपिया ने इसी साल 10 माय को दिल्ली में अंगद बेदी से गुबचुक ब्याहा रचाया था और वहीं क्रिकेटर विशन सिंग बेदी के बेटे अंगद बेदी फिल्म इंडस्ट्री में सक रहे हैं वे दिल्ली के लिए रंजी खेल चुके हैं